प्रणाम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। देखिए, हम अपनी एम्पलीफायर की सीरीज को आगे चलाते हुए आज आपके सामने दो एम्पलीफायर की चर्चा करेंगे, क्लास ए और क्लास बी। कल की क्लास में करेंगे हम ए बी और सी, और लास्ट क्लास में हम डिस्कशन करेंगे क्लास डी एम्पलीफायर। तो आज हम आपसे चर्चा करने वाले हैं क्लास ए एम्पलीफायर की। किसके बच्चा? Class A amplifier, class A amplifier. फिर इसके बाद करेंगे क्लास बी एम्पलीफायर्स की चर्चा। एम्पलीफायर्स आपको मैंने जैसे बेसिक्स चीजें बताई थी, बताई थी तो बेसिक में आपको बता दिया था कि अगर आप इनपुट इसमें फुल साइकिल का दे रहे हो तो आउटपुट भी किसके लिए मिलेगा, फुल साइकिल के लिए ही मिलेगा। और जो आपका क्लास बी होता है उसमें हाफ के लिए मिलता है। ये सब आपको याद है, तो मैं इसमें समय बर्बाद नहीं करता। मैं क्या करता हूँ, आपको इसका बड़ा सुंदर सा ग्राफ बना के दिखा देता हूँ। ठीक, ग्राफ नहीं, एक मिनट, एक तरीके से ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन बोलते हैं इसे। देखो, अगर आप ये समझ गए, थोड़ा सा बीच में लेके बताता बनाता हूँ, फिर आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आपको हल्का सा याद हो, ऐसा हम बनाते थे, यहाँ आईसी होता था, यहाँ वीसीसी होता था, याद है कुछ थोड़ा बहुत। और हम क्या करते थे, ऐसे लोड लाइंस वाले टॉपिक पे पहुंच जाओ, याद है कुछ सर? याद है। और यहाँ पर हम एक पॉइंट ले लेते थे, यहाँ पर ले लेते थे, दोनों को मिला देते थे। ये जो मिलती थी ये होती थी लोड लाइन। क्या होती थी? लोड लाइन, याद है। अब इस लोड लाइन पे हम आईबी की कोई वैल्यू निकालते थे, और ये जो आईबी की वैल्यू जहां कट करती थी इसे क्या बोलते थे? क्यू पॉइंट। मैंने आपको स्टेबलाइजेशन में क्यू पॉइंट और लोड लाइन दोनों समझा रखी है। तो अब मैं सब रफ कर देता हूं, यहाँ पे केवल दो चीज छोड़ता हूं, एक तो लोड लाइन और एक क्यू पॉइंट। कर दूं रफ, आप समझना, बहुत ज्यादा टिपिकल चीज मैं आपके सामने लेके आ रहा हूं, ठीक है। वीसीसी नहीं, आउटपुट कॉमन इमीटर, ठीक है। चलिए मैं रफ कर देता हूं इसे। अब मैं आपके सामने एक सिंपल फिगर बनाता हूं और आपको समझाने की कोशिश करता हूं। आशा है आपको समझ में आएगा, क्योंकि अगर आप मेरी क्लास में नहीं समझ पाए तो भैया आप मेरे यहाँ समय व्यस्त व्यर्थ ना करना। फिर ओ, ये क्या हो गया? लोड लाइन। ये क्या हो गया आपका? आईसी, आईसी, और ये क्या हो गया? लोड लाइन को थोड़ा सा इसके पास कर, ये क्या हो गया वी सी ई, ये क्या हो गया आपका लोड लाइन, लोड लाइन, ठीक है बच्चा। यहाँ पर बीच में क्या हो गया, ये आपका कहीं पर क्यू पॉइंट। जब ए बी पढ़ते हैं ना, सॉरी बी पढ़ते हैं, तो ये क्यू पॉइंट यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, बिल्कुल एग्जैक्ट मिडिल में होता है। ये जो आपकी क्या है क्लास ए एम्पलीफायर, इसमें जो क्यू पॉइंट है वो इस लोड लाइन के बिल्कुल मिडिल में होता है। क्या है ये क्यू पॉइंट, क्या है ये क्यू पॉइंट। जब आप बी पढ़ोगे तो इसके नीचे पहुंच जाएगा, और जब आप ए बी पढ़ोगे तो भैया बी के और ए बी के बीच में होगा, और जब सी पढ़ोगे तो इससे भी नीचे पहुंच जाएगा। समझना, क्यू पॉइंट के बेस पे और बता रहा हूं, जब आप क्लास ए एम्पलीफायर पढ़ते हो तो क्यू पॉइंट लोड लाइन के बिल्कुल बीच में होगा, ठीक। क्लास बी पढ़ोगे तो भैया इसके सबसे लास्ट में होगा। ए बी पढ़ोगे तो ऐसा जो ना ए पे हो ना बी पे हो, तो ए और बी के बीच में यहाँ आ जाएगा। और जब आप क्या पढ़ोगे क्लास सी एम्पलीफायर, उसमें और नीचे पहुंच जाएगा, ए पर यहाँ, बी पर यहाँ, सी पर यहाँ। सिंपल सी चीज है। ए बी पर कहाँ, इन दोनों के बीच में। समझ गए सर, समझ गए। अब मैं फिगर बना के दिखाता हूं आपको सिग्नल की। यहां से क्या करा, हम क्या करते हैं, ये समय है टी, टी की लाइन है ये। हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे सिग्नल दे देते हैं कोई सिग्नल के लिए, मैं ग्राफ बनाने के लिए ताकि इक्वल रहे। ये यहाँ पर ऐसे दो लाइनें खींच के इनके अंदर क्या दिखा देता हूं मैं, कोई सिग्नल दिखा देता हूं। ये क्या है बच्चा, कोई सिग्नल दिया मैंने, ठीक है, उधर से आ रहा है ये ऐसे। ये क्या है बेटा हमारा इनपुट सिग्नल। क्या है, इनपुट सिग्नल, इनपुट सिग्नल। भैया ये तिरछा नहीं होता, ये ऐसा है पीछे की तरफ, समझ रहे हो। और यहाँ पे मुझे क्या मिलेगा, आउटपुट। आउटपुट भी मैं आपको जैसी फिगर है दिखा देता हूं, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, बाकी थ्योरी मैं सब लिखाऊंगा, पहले समझा रहा हूं आपको। क्या मिलेगा यहाँ पर मुझे, ये क्या मिल गया मुझे, आउटपुट, ऐसे, ठीक। ये क्या है मेरा output, output current, output current है ये। वोल्टेज दिखाना तो आप यहाँ दिखा सकते हो ऐसे, यहाँ खींचो, यहाँ खींचो, यहाँ खींचो और यहाँ ऐसे ग्राफ बना दो। ये करंट वाली लाइन है ना, तो करंट वाली लाइन ऊपर को है तो करंट वाली लाइन पे दिखाया है मैंने, और यहाँ बना दोगे इन्हें लिखा के तो वोल्टेज वाली लाइन पे दिखा दोगे, पर मैं वोल्टेज दिखा नहीं रहा। ये आपका किसका, क्लास ए का क्या है, आपका ग्राफ है, आपने इनपुट डाला और देखो फुल वेव के लिए इनपुट डाला था, फुल के लिए क्या मिला है आपको, आउटपुट मिला है। फुल के लिए आपको क्या मिला है, आउटपुट मिला है। तो इस फिगर में कोई घबराने वाली ऐसी कोई मैंने नहीं, इसमें हमारे पापा की भाषा में फारसी की टांग लगाई नहीं। जब आप किसकी बात करोगे क्लास बी की, तो ये क्यू पॉइंट यहाँ आ जाएगा, तो जो नीचे वाला है या ऊपर वाला सिग्नल है उसके लिए आपको आउटपुट नहीं मिलता। जब सी की बात करते हो और नीचे पहुंच जाएगा, मतलब क्यू पॉइंट सरकने की पोजीशन के ऊपर आपके एम्पलीफायर डिवाइड किए जा सकते हैं। तो क्लास ए एम्पलीफायर आप नॉर्मली बेसिक लैंग्वेज में मैंने आपको इससे पहली लैंग्वेज में समझा दिया था, अब थोड़ी टेक्निकल लैंग्वेज में समझाया है। बेसिक में क्या बताया था कि आप इनपुट क्या करो, ऐसा डाल दो फुल, और आउटपुट भी कैसे मिले, फुल ही मिले, तो आपका क्लास ए है। जब आउटपुट आधा मिल जाए बस, तो कौन सा है, क्लास बी है, बी बी बी। जब आपको क्या मिले भैया, आधे से ज्यादा पूरे से कम, पूरे से तो कम और आधे से ज्यादा, ये क्या हो गया ए बी। और जब सबसे कम मिला हाफ के लिए, वो क्या हो गया क्लास सी। ये मैं आपसे डिस्कशन कर चुका था। और डी में मैंने आपको बताया था, डी में रेक्टेंगुलर शेप होती है, तो डी के लिए तो इसलिए आपको अभी डिटेल में घुसना नहीं, पढ़ेंगे हम ये सब, मैं आपको इससे पहले वीडियो में डिस्कशन कर चुका हूँ। एक बार इस ग्राफ का स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि अब मैं आपको इसे रफ करके थ्योरी कराने वाला हूँ, क्योंकि मेरी क्लास का केवल एक ही फायदा है, हम समझते तो सब कुछ है लेकिन साथ में हम नोट्स भी बनाते चलते हैं। चलिए अब नोट्स बनाते हैं, मैं बताता चलता हूं आपको साथ-साथ में सारी चीजें। देखो क्या लिखा हुआ है, दिस इज द, पहले मैं क्या करता हूं, इधर का रफ करके उधर की साइड आ जाता हूं, क्यों? क्योंकि मैं लिख भी सकूंगा फिर चीजें। क्या है देखो बोर्ड पर देखो आप, अ, क्या है कि एक class A amplifier is one in which, मतलब क्लास ए, ए एम्पलीफायर जो है एक है किनमें से, जिनमें biasing circuit is so adjusting, कि बाइसिंग सर्किट इस तरीके से एडजस्ट किया जाता है। बाइसिंग सर्किट कौन सा, मोस्टली वोल्टेज डिवाइडर लिया जाता है, मैं डिस्कशन कर चुका हूं कि so that, uh, there is a zero signal collector current. जब हमने क्या पढ़ा था बच्चा, हमने पढ़ा था आपका ट्रांजिस्टर बाइसिंग, तो मैंने बताया था मेंटेन रखनी पड़ती है जीरो सिग्नल पे भी कलेक्टर करंट। तो आप देखो इसमें जब आपने ऐसा ग्राफ खींचा था, ठीक, अभी समझना क्यू पॉइंट आपका यहाँ है, तो ऐसे ही आपने दो सेकंड पहले अभी एक ग्राफ खींचा, ठीक, ये ऐसा यहाँ पे, तो यहाँ से ये जो थी ओरिजिन से यहाँ से यहाँ तक, ये, ये देखो जीरो सिग्नल पे भी करंट है, तो इसे क्या बोलते हैं, जीरो सिग्नल कलेक्टर करंट।
समझ गए? तो इसमें क्या है, जीरो सिग्नल कलेक्टर करंट है एंड ऑपरेटिंग पॉइंट क्यू जो है वो लाइज कर रहा है near the mid point of load line. वे एसी लोड लाइन के मिड पॉइंट में क्या कर रहा है, क्यू पॉइंट लाई कर रहा है। ये आपको पता है, क्लास एम्पलीफायर का सर पता है। And when an AC signal is applied, the collector current flows during the whole cycle of the AC signal. जब आप इसमें करंट देते हो या सिग्नल देते हो तो जो करंट फ्लो करती है पूरे के पूरे होल साइकिल के लिए फ्लो करती है। अब इसकी आप फिगर देख लो, जो मैंने बताई थी वही है। चलो अब इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ते हैं, गुण पढ़ते हैं, फायदा पढ़ते हैं। Since the collector current flows during the whole cycle of the applied signal, जो कलेक्टर करंट फ्लो करती है वो पूरे के पूरे होल साइकिल के लिए फ्लो करती है। No part of the signal is cut off, यानी कि पूरे के लिए फ्लो कर रही है, आउटपुट कंप्लीट मिल रहा है, कहीं पर ऐसा कट नहीं हो रहा, तो कहीं पर कोई भी कट ऑफ नहीं हो रहा है। दैट इज, दैट इज का मतलब क्या है, अर्थात the output waveform is exactly similar to the input waveform, यानी कि जो आउटपुट वेवफॉर्म मिल रही है वो बिल्कुल इनपुट वेवफॉर्म जैसी है, सिमिलर है बिल्कुल। Hence class A amplifier gives almost distortion less, यानी कि जो क्लास ए एम्पलीफायर होता है लगभग विकृति लेस, मतलब कोई भी विकृति नहीं होती, स्मूथली चलता है एकदम, कहीं पर भी टोको टोको कट नहीं होता। Amplification and has high fidelity, और उच्च गुणवत्ता होती है। फिडेलिटी मतलब निष्ठा, अच्छी निष्ठा होती है, समझ गए। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्या है, it is used for amplifying signal of small amplitude only. ये स्मॉल एम्पलीट्यूड के सिग्नल को यूज करने में इस्तेमाल होता है। क्यों? क्योंकि लार्ज सिग्नल जो है क्यू पॉइंट को अपनी जगह से बदल देंगे। जब लार्ज सिग्नल पड़ेगा तो क्यू पॉइंट अपनी जगह से हट जाएगा। लिखा हुआ है full stop, large signal will shift the Q point towards saturation region and cut off regions, thus causing distortion. क्या लार्ज सिग्नल जो है वे क्या करेंगे, क्यू पॉइंट को बदल लेंगे, या तो सैचुरेशन पॉइंट की रीजन की तरफ या कट ऑफ रीजन की तरफ, जिस वजह से डिस्टोर्शन मतलब विकृति, मतलब कोई ना कोई कमी, विकार उत्पन्न हो जाएगा। अब मैंने आपको बताया था जब हम ऐसे ग्राफ खींचते हैं नलायको, मेरे चाँद सितारों, ये जो रीजन होता है ये कट ऑफ होता है, और ये जो ग्राफ ऐसे बनता जा रहा है, ऐसे बनता जा रहा है, ये जो खाली जगह है ये सैचुरेशन रीजन होता है। याद है सब कुछ? सर हमें सब कुछ याद है, इसीलिए तो आपको पढ़ाने में मुझे मजा आता है। नेक्स्ट समझो, नेक्स्ट समझो, नेक्स्ट समझो। Due to the limitation of input signal amplitude, मतलब इनपुट सिग्नल एम्पलीट्यूड की क्या लिमिट के कारण, मैंने क्या बताया था इससे पहले पॉइंट में कि छोटा सिग्नल भेजा जाता है, ठीक। The AC output is low, जो आउटपुट एसी मिलेगा वो भी हमें क्या मिलेगा, लो मिलेगा, कमजोर मिलेगा। इसमें नेक्स्ट क्या कह रहा है, कि जो इसकी कलेक्टर इफिशियंसी है वो 50% से कम होती है, लगभग मैं आपसे बताऊं 35% के आसपास। इफिशियंसी क्या होती है? दक्षता। दक्षता मैंने बताया था आउटपुट अपॉन इनपुट, मतलब सर अरे यार आप कम से कम दे के ज्यादा से ज्यादा जो हमें दे वही तो अच्छा है, वही तो ज्यादा दक्ष है। सर कैसा है, घर में दो फैन है, एक यूनिट खा के एक ज्यादा हवा दे रहा है, एक दो यूनिट खा के कम हवा दे रहा है। ज्यादा अच्छा कौन? जो सर कम लेके ज्यादा दे रहा है। जैसे सर आप कोई फीस नहीं ले रहे हो और इतना अच्छा दे रहे हो तो मैं इफिशिएंट हूं। कोई मुझसे भी ज्यादा इफिशिएंट कौन होगा? जो आपको फ्री पढ़ाई भी और उल्टा आपको पैसे भी दे, वो क्या होगा? वो मुझसे भी ज्यादा इफिशिएंट होगा। तो भाई साहब आप समझ सके इसकी इफिशिएंटी 50% से भी कम है। लगभग कितनी है? लगभग 35% के आसपास इसकी क्या है, इफिशियंसी है। चलिए ये सारी चीजें हम समझ चुके। अब आगे समझो, अंडर जीरो सिग्नल कंडीशन, जब इसमें कोई भी जीरो सिग्नल हो, कोई भी सिग्नल ना हो, the entire power given to the transistor is dissipated as heat. आप इसे जो भी पावर दोगे वो हीट में कन्वर्टेड डिसिपेट हो जाएगी, because there is no AC output power. क्यों? क्योंकि बाहर तो कोई आउटपुट होगा नहीं, तो सारी की सारी किसमें कन्वर्ट होती रहेगी, हीट में। जैसे मैं आपको खाना खिलाओ जाऊं, खिलाओ जाऊं, खिलाओ जाऊं और आपसे दुड़वाऊं ना, तो आपकी तोंद बाहर आ जाएगी ना, ऐसी वहां क्या जनरेट होने लगेगी, हीट जनरेट होने लगेगी, क्योंकि आउटपुट तो कुछ है ही नहीं। सर आप एक बात तो बताओ, आप इतनी सारी कैरेक्टरिस्टिक क्यों लिखवा रहे हो? पेपर में कोई तीन लिख के आना, टेंशन फ्री रहना, लोड नहीं लेनी बिल्कुल भी। अब इसका क्या कर, यूज होता है, जो वोल्टेज एम्पलीफायर होते हैं, जो घर में टकोर टकोर वोल्टेज एम्पलीफायर होते हैं, अरे वोल्टेज बढ़ा दो, जो वोल्टेज एम्पलीफायर होते हैं वे नॉर्मली क्लास ए एम्पलीफायर होते हैं। समझ गए? यहां पर मेरा क्लास ए एम्पलीफायर क्या होता है, खत्म होता है। आप अच्छे से क्लास ए एम्पलीफायर समझ गए होंगे, आशा करता हूं। अब हम क्या करेंगे, क्लास बी एम्पलीफायर यूज करेंगे। क्लास बी एम्पलीफायर में आप लोग बड़े अच्छे से जानते हो क्लास बी, उसमें भी मैं दो मिनट में ऐसी करा दूंगा। क्लास बी एम्पलीफायर आपको समझ में तो सब आया होगा, इसमें कोई रॉकेट साइंस वाली बात थी ही नहीं। क्लास बी में मैंने क्या बताया था, देखो ये तो आपका वीसीई हो गया, ये आईसी हो गया, ये क्या हो गया आपका लोड लाइन हो गया। ए में क्यू पॉइंट कहाँ लाई कर रहा था, मिडिल में, इसमें क्यू पॉइंट कहाँ लाई करेगा यहाँ, समझे मेरे चांद सितारों रसगुल्लो, समझ गए। चलिए सर यहाँ लाई कर गया, तो यहाँ ऐसे ऐसे कर लो, और नीचे नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्यों घबरा रही हो। आपका क्या हो गया, इनपुट हो गया, हो गया। अब आउटपुट के लिए क्या करोगे, ऐसे।
अब आप आउटपुट के लिए जब खींचोगे मेरे चाँद सितारों, तो थोड़ी सी खोपड़ी चलाना, क्या करोगे, ऐसी तो खींचेगा है, पर नीचे वालों का तो कुछ है ही नहीं वजूद, कलेक्टर करंट तो ऊपर की तरफ है। ठीक है बच्चा मेरे, तो देखो आपने फुल साइकिल के लिए डाला और मिला किसके लिए, हाफ के लिए। क्यों? क्योंकि क्यू पॉइंट की लोकेशन चेंज हो गई थी। अगर क्यू पॉइंट देखो, मैं आपको बताऊँ, आपको मैं डिटेल में सारी चीजें इतनी डेप्थ में बता रहा हूं। ये तो था ए के लिए, ये था किसके लिए, बी के लिए। ए बी के लिए क्यू पॉइंट यहां लाई करेगा, इनपुट तो पूरा मिलेगा, लेकिन जब हम किसकी बात करेंगे, आउटपुट की, तो भैया ये तो ऊपर वाला ऐसे चलेगा, नीचे वाला ऐसे, तो ये मिट जाएँगी। तो देखो बट्टा, फुल के लिए फुल से तो ज्यादा, हाफ से तो ज्यादा मिल रहा है, लेकिन फुल से कम मिल रहा है, तो इस नीचे की लाइन से जाते ही मामला खत्म हो जाता है। तो समझ गए अब क्लास बी एम्पलीफायर में आपको कैसे मिलता है, नीचे वाला मामला उड़ा दिया गया। तो ये आपका क्या है, ये आपका क्लास बी एम्पलीफायर। अब देखो जीरो पे ही है, जीरो पे ही आपको ये सिग्नल मिल रहा हो पे, तो जीरो सिग्नल करंट नहीं होती, तो इसमें there is no zero signal collector current, समझ गए। तो ये सारी कहानी किसकी है, आपकी क्लास बी एम्पलीफायर की। अगर ये आप ग्राफ समझ गए ना, मेन चीज है ग्राफ माइंड में छापना। अगर आप समझ गए, देखो क्यू पॉइंट बीच में होगा तो क्लास है, पॉइंट पॉइंट क्यू पॉइंट जो आपका वीसी पे होगा तो क्लास बी एम्पलीफायर, ए और बी के बीच में होगा तो ए बी, और वीसीई से नीचे होगा तो कौन सा आपका, कौन सा क्लास सी एम्पलीफायर। समझ गई सारी कहानी सर? अब जाके हमारी कहानी खुली है, अब ये चीजें हमें जाके क्रिस्टल क्लियर हुई है। अब क्लास बी एम्पलीफायर की थ्योरी, जब मैं ऑफलाइन क्लास पढ़ाता हूं उसमें तो मैं लिखवाता नहीं हूं, लेकिन आपसे हमें ज्यादा प्यार है, फिर भी आप वीडियो शेयर नहीं करते। बेटा वीडियो शेयर करने, लाइक्स तो इतने आप देखते हो, व्यूवर्स देखते हो, लाइक्स आते नहीं है, पांच दस लाइक होते हैं, व्यूज इतने ज्यादा होते हैं, पसंद आती है तो यार लाइक भी क्या करो, लाइक करने से हमें कोई पैसा नहीं मिलने वाला, बस क्या होगा कि खुशी मिलती है कि इतने लोग हमें पसंद कर रहे हैं। लाइक भी क्या करो, कमेंट भी क्या करो, सर अच्छी लगी वीडियो, मजा आया नहीं आया, आ, तभी ऑफलाइन की फीलिंग आएगी, समझ रहे हो, एक कनेक्ट बॉन्डिंग तभी होगी। कुछ दिन मैं लाइव शुरू कर दूँगा मैं, पर अभी थोड़ा सा समय की थोड़ी सी क्या चल रही है, दिक्कत चल रही है, इस वजह से लाइव नहीं ले पा रहा, तो आप ऐसे मैनेज करो यार, मैं भी तो मैनेज कर रहा हूं। अब देखो क्या क्लास बी एम्पलीफायर, तो देखो देखना चालू कर दो। एक class B amplifier is One in which the biasing circuit is so adjusted that there is no zero signal collector current. उसमें क्या थी, there is zero signal collector current, ठीक। And the operating point Q lies at the cut off point of the AC load line. जहां AC लोड लाइन कट कर रही थी उसे तो कट ऑफ पॉइंट कहते हैं, वहां पे क्या करता हो, लाई करता हो। And when AC signal is applied the collector current flows only during the positive half cycle. जो पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए मिले सिग्नल के लिए आउटपुट, वही आपका क्या है, आपका क्लास बी है। तो पहली चीज कि Q point cut off point पर लाइन करना चाहिए लोड लाइन की, समझ गए। दूसरा पॉइंट, हाफ के लिए क्या मिलना चाहिए आपको, आउटपुट करंट मिलना चाहिए। ये सब हम ग्राफ से समझ चुके हैं, इसीलिए कहता हूं एक ऐसी भाषा होती है जिसे मैथ और फिजिक्स वाले दोनों समझ सकते हैं। वो भाषा कौन सी है, ग्राफ की। तो ये ग्राफ है आपका। चलिए ग्राफ का भी स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट लेते चलिए, मुझे बोलने की जरूरत ना पड़े। अब कैरेक्टरिस्टिक आपको पता है, since the negative half cycle of the signal are totally absent, है ही नहीं negative half cycle in the output, एक class B amplifier suffers from a curve distortion. तो इसमें कुछ कमियां होती है, कुछ विकार होता है, कुछ विकृति होती है। क्यों? क्योंकि भैया कट मिलेगा। पहले तो देखो क्या करा, आप दौड़े, फिर खाली जगह, फिर दौड़े, तो ये कटना मिल गया, तो इसमें थोड़ी बहुत विकृति मिलती है, तो इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए सर समझ गए। Next, class B amplifier provides medium power output and medium collector efficiency 50% in comparison to the low output power and low collector efficiency of the class A amplifier. मतलब क्लास ए एम्पलीफायर कम इफिशिएंट था, कितना 35%, और ये कितना है 50%। क्यों? क्योंकि भैया निगेटिव साइकिल तो खत्म ही हो गया, तो ये क्या हो गया, ये उससे ज्यादा इफिशिएंट हो गया। किससे? आपके क्लास ए एम्पलीफायर से, ठीक। Since there is no zero signal collector current, no power is supplied by the DC source in the absence of signal. यानी कि क्या है, इसमें जीरो सिग्नल करंट है तो डीसी सोर्स की एब्सेंस में कोई भी पावर सप्लाई होगी नहीं। जब जी-, नो जीरो सिग्नल, कोई जीरो सिग्नल पर करंट ही नहीं होगा तो पावर कहां से आ जाएगी, समझे। अब क्लास जो आपके बी एम्पलीफायर्स है वे किसकी तरीके से यूज किए जाते हैं, देखो पावर एम्पलीफायर की तरीके से। ऑडियो फ्रीक्वेंसी जो होते हैं power amplifier usually belong to class B. Audio जो टुडू टुडू चिल्लाते हो ना, वे किससे बिलोंग करते हैं बेटा, क्लास बी से, ठीक। चलिए अब आपसे हम बताते हैं बेटा, ये यूनिट 2 चल रही है, यूनिट 2 जल्दी खत्म करेंगे, फिर आपकी ऑब्जेक्टिव सीरीज चल रही है, फर्स्ट बुक की ऑब्जेक्टिव सीरीज आपकी चल चुकी है Perspective of Modern Physics की। इसकी ऑब्जेक्टिव सीरीज हम सात बुक खत्म होने पे नहीं, साथ ही हम फर्स्ट यूनिट जैसे खत्म हो गया उसके साथ शुरू करने वाले हैं। बाकी अगर आपको और जल्दी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बताओ, मैं और जल्दी शुरू कर दूंगा। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए गुड लक, प्रणाम, जय हिंद, जय भारत।